फेस्बुक बिजनिस अकाउंट को कैसे डिलीट करें? अगर आप ऐसे बोलोगो तो आप बिल्कुल रोंग हैं क्योंकि फेस्बुक अकाउंट की जगह हैं अब यहाँ पे पोर्ट पोलियो लिखा आ चुका है इसका मतलब है कि अब फेस्बुक बिजनिस अकाउंट की जगह है फेस्बुक बिजनिस पोर्ट पोलियो बोलना पड़ेगा इसको हम डिलीट कैसे करते हैं? वो इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूँ और क्या समझा रहा हूँ, सायद आपको नहीं समझ में आएगा, वो आपको स्क्रीन परी समझ में आएगा, क्योंकि इस टाइम Facebook earning course की latest series चल रही है, क्योंकि काफी पुरानी चीजे हो चुकी है, वो बदल चुकी है, अब नहीं नहीं चीजे आ चुकी है, तो इस बात का आपक करो, और दिमाग से भी, मैंने एक page को खड़ा कर दिया, टैक इसरा का, जिस पर 800 followers है, इस page का link मैं discussion में दे दिया है, अभी क्या भी follow जुरू से कर लेना, अब बात करते हैं, यहाँ पर main मुद्देगी, अगर आप देखने कोशिस करोगे, हमारे पास ना कही तरह के account है, तो आपको क्या करना है, आपको किसी भी page पे चले जाना है, main profile पे नहीं, किसी भी page पे, तो हमारा page यह है, अब क्या करना चारहे हैं, facebook business portfolio को delete करने वाले है, तो यहाँ पर हम click करेंगे, यहाँ एक options है, meta business shoot का, यहाँ पर click करते ही, इस तरह का interface आपके सामने open हो जाएगा, अब आप देखने कोसिस करोगे, यहाँ पर business portfolio, पहले business account होता था, business portfolio हो चुका है, आप यहाँ पर जाना, दो बने हुए, एक brand tag, PF मतलब portfolio, और एक बना है, tag हो business, तो हम delete करने वाले है, tag हो business को, तो जिसको हम delete करते हैं, उसी की setting में हम जाते हैं, पट एक बात आपको बदा दू कि अगर delete करना चाते हो, business portfolio को, पट उसके अंदर जो page है, वो remove करना पड़ेगा, नहीं तो वो भी चला जाएगा, तो हमारे पास जो है, यहाँ पर आप देखने कोसिस करोगे, इसमें एक page लगा हुआ है, यहाँ पर आप देखने कोसिस करोगे, tag run page है, अब इसको हमें पहले ह यहाँ से करना है, ठीक है, इस पर click करना है आपको, remove पे, यहाँ पर बोलेगा, remove page from the business portfolio, तो यहाँ पर click करना है आपको, click जैसे ही करोगे, तो यहाँ से आपका जो page है, वो निकल जाएगा, बाहर हो जाएगा, यहाँ देखो बिल्कुल खाली-खाली हो गया है, अगर करने वाला है, तो यहाँ पर setting में हम जाते है, setting में अगर जाएगे, इस तरह का interface आपके सामने open हो जाएगा, यहाँ पर options है, business portfolio, इस पर आपको click करना है, business portfolio, information इसको बोलते है, तो यहाँ पर options जो मिलेगा, वो यहाँ मिलेगा, आपको यह permanently delete business, ठीक है, इस पर click करोगे, इस करते ही, यह password पूछ रहा है, password आप यहाँ पर डाल देंगे, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे, तो यह क्या बोल रहा है, business has been settled for a deletion, यगर 24 जब आपके गंटे हो जाएगा, उसके बाद यह automatic deleted जाएगा, यहाँ पर done पर click कर देता हूँ, तो इस तरह से क्या है, कि आप का जो यहाँ पर portfolio था, 24 hours के अंदर जाएगा, अभी बागा नहीं है, तो आप थोड़ा सा वेट करना, 24 के बाद यह आपको नहीं दिखेगा, तो इस तरह से आप अपने business portfolio को delete कर सकते हैं, delete करने से पहले आपका जो page है, वो उसको निकालना पड़ेगा, नहीं तो आपका page भी चला जाएगा, तो page हमारा जुगातू बचाए निचे की तरफ, ठीक है, उम्मीद करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो को like, channel को subscribe करना, facebook के लिए, अगर आप भई वाकी में, लाकों में earning करना चाहते हैं, तो उसके लिए, हमारे page को follow करना पड़े पेज का लिंग मैंने description में दे दिया है, मिलता हूँ नेक्स वीडियो में, तब तक लिए कटाओ, बाई बाई, चेहें